हाय एवरीवन, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। Recently president of Ukraine Zelensky ने एक इंटरव्यू दिया जहां पे वो ये कहते हैं कि उनको उम्मीद है कि पूरा दुनिया रशिया के अगेंस्ट उनको सपोर्ट करेगा और जिस तरीके से यूक्रेन को इस वॉर में नुकसान हो रहा, इस नुकसान के पीछे उनके अलावा पूरा दुनिया जिम्मेदार है। एज एन इंडियन हम इस रशिया यूक्रेन वॉर से एक चीज तो सीख ही सकते हैं कि हमें कभी भी ऑप्शन के तौर पे वॉर को नहीं चूज करना चाहिए। हर वक्त फर्स्ट और last line of defence dialogue और डिप्लोमेसी ही होना चाहिए। खास करके वॉर के टाइम में कभी किसी को नहीं मालूम होता है कि कौन सा देश आपको मदद करेगा और कितना मदद करेगा। रिसेंट इंटरव्यू में ज़ेलेंस्की ने और क्या कहा इसको हम जानेंगे, समझेंगे और साथ में एक्सपर्ट्स का क्या मानना है इस वॉर को लेके, इसको भी हम जानेंगे। इस वीडियो में आगे बढ़ूं इससे पहले आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और अगर आपके पास मेरे लिए कोई सजेशन है तो मुझे ईमेल करके बता सकते हैं। रिसेंट जो अटैक किया गया है रशिया के द्वारा वो किया गया है कार्काइव में। कार्काइव के बारे में कहा जाता है कार्काइव यूक्रेन का सेकेंड लार्जेस्ट सिटी है। इसके अलावा भी यहाँ पे बहुत सारे फैक्ट्रीज हैं, स्कूल्स हैं, कॉलेजेस हैं, कल्चरल कैपिटल भी कहा जाता है। तो कहने का मतलब है कि कार्काइव यूक्रेन का एक बैकबोन है। अगर किसी भी तरीके से रशिया कार्काइव को कैप्चर कर लेता है या इसको कंप्लीट तरीके से डिस्ट्रॉय कर देता है तो हम बहुत हद तक कह सकते हैं कि यूक्रेन एज एन कंट्री भी डिस्ट्रॉय हो जाएगा। जब से कार्काइव के ऊपर मैसिव अटैक होना शुरू हुआ है रशिया के द्वारा, तब से ये रशिया यूक्रेन वॉर के बारे में कहा जा रहा है कि यूक्रेन ऑलमोस्ट ये वॉर हार चुका है। इसके अलावा भी ये जो डॉन्स्टेक एरियाज है, इन सब एरियाज को भी काफी ह्यूज नुकसान पहुंचा है। ये नुकसान इतना ज्यादा हो गया है कि यहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर के नाम पे कुछ बचा ही नहीं है। तो कहने का मतलब है कि इस वॉर को अगर व्लादिमीर पुतिन अभी भी रोक देते हैं तो यूक्रेन इस वॉर डैमेज से निकलते निकलते उसे काफी लंबा वक्त निकल जाएगा। और साथ में जो यूरोपियन कंट्रीज आज सपोर्ट कर रहे हैं यूक्रेन को, पॉसिबिलिटीज काफी हाई है कि अगर कल को वहां पर लीडरशिप चेंज होता है तो यूक्रेन को किसी भी तरीके का एड नहीं मिलेगा। तो यहां से भी एज एन इंडियन हमें समझ में आता है कि चाहे वो चाइना हो या चाहे पाकिस्तान हो, हमें कभी भी वॉर को एज एन ऑप्शन नहीं देखना चाहिए। रिसेंट जो इंटरव्यू दिया गया है ज़ेलेंस्की के द्वारा, वो दिया गया है ABC News को, जहां पे इनका कहना था कि जिस तरीके से कार्काइव में अटैक किया गया है और डैमेज किया गया है, इस डैमेज को यूक्रेन नहीं रोक पाया है और उस Failure के पीछे पूरी दुनिया जिम्मेदार है। वहीं पे अगर बात किया जाए बहुत सारे हाई रैंकिंग यूक्रेन के मिलिट्री ऑफिशियल्स का, तो उनका कहना है कि जो सिचुएशन ऑन ग्राउंड है ये काफी सीवियर है और कहीं से भी ऐसा नहीं लग रहा है कि यूक्रेन रशिया के सामने स्टैंड हो पाएगा। एक बात मैं दोबारा याद दिला दूं कि वो सारे देश आज भी रशिया के साथ बिजनेस कर रहे हैं जिन देशों ने बढ़ चढ़कर रशिया के ऊपर सैंक्शंस लगाया था। तो कहने का मतलब है कि ज़ेलेंस्की पूरे के पूरे यूक्रेन को वॉर में एक तरीके से झोंक दिए हैं और जिन देशों के कहने पे झोंके हैं वो देश आज भी रशिया के साथ बिजनेस कर रहे हैं। वहीं पे अगर बात किया जाए यूएस के द्वारा भेजा गया असिस्टेंस के बारे में, तो कहा जाता है इसके बारे में कि यूएस अगर आपको हंड्रेड डॉलर्स एज एन असिस्टेंस भेजता है तो वापस वो सेवेंटी से एटी डॉलर जो है वो वापस यूएस के पास ही आ जाता है, क्योंकि जो वेपन्स वगैरह खरीदा जाता है वो यूएस के कंपनीज के द्वारा ही खरीदा जाता है।
तो कहने का मतलब है कि इन सब सिचुएशन में जो एक देश सबसे बड़ा बेनिफिशियरी निकल के आता है वो निकल के आता है यूएस। तो कहने का यहाँ पे मतलब है कि यूएस को ब्लेम ना करके वो देश का जो अपना लीडरशिप है, जो उसके अपने इंडिपेंडेंट फॉरेन पॉलिसी है, वो डिसाइड करते हैं कि आपको किस देश के साथ कैसे रिलेशन को मेंटेन करने हैं। और उसके बाद एक जो बहुत बड़ा टर्निंग पॉइंट देखने को मिला है रशिया यूक्रेन वॉर में, वो देखने को मिला है जब से हमास और इसराइल के बीच में कॉन्फ्लिक्ट शुरू हुआ तब से। तब से जो पूरा फोकस था वो फोकस डिविएट हो गया इसराइल हमास के तरफ। एज अ रिजल्ट ये होता है कि Ukraine almost mid of the war में अलोन हो गया। तो यहां से भी हम सीख सकते हैं कि कोई भी सर्कमस्टांसेस कभी भी क्रिएट हो सकता है और खास करके ड्यूरिंग वॉर अगर एक दिन भी अगर आपके पास सप्लाई नहीं पहुंचता है तो वो एक बहुत बड़ा सेटबैक हो जाता है। वहीं पे पिछले महीने यूएस के पार्लियामेंट ने 61 बिलियन अमेरिकन डॉलर्स का एड सैंक्शन किया यूक्रेन के लिए, लेकिन इसके बारे में रियलिटी ये है कि वो एड अब तक यूक्रेन के पास नहीं पहुंचा। तो कहने का मतलब है कि अनाउंसमेंट बस कर दिया गया, लेकिन उसका अगर आप ग्राउंड रियलिटी चेक करेंगे तो आपको मालूम पड़ेगा कि उसका इफेक्टिवनेस कंप्लीट तरीके से जीरो है। उसके बाद जिस तरीके से इसराइल के पास एयर डिफेंस सिस्टम है या रशिया के पास एस फोर हंड्रेड है, तो यूक्रेन ये उम्मीद कर रहा है कि उस टाइप का एयर डिफेंस सिस्टम को यूक्रेन को सप्लाई किया जाए जहां पे यूक्रेन रशिया के जो मिसाइल्स वगैरह हैं उसको इंटरसेप्ट करे। बाय the way, जो एयर डिफेंस सिस्टम होते हैं इसको मेंटेन करना काफी कॉस्टली होता है, तो यूएस इतना बेवकूफ नहीं है कि वो यूक्रेन को इस हद तक मदद करेगा जहां पे यूएस को ये साफ दिखना शुरू हो गया है कि यूक्रेन इस वॉर को हार जाएगा। और वैसे भी यूएस कभी भी अपने जो बराबरी के देश होते हैं उसके साथ वो वॉर में जाना अफोर्ड नहीं कर सकता है। और अगर आप करंट सिचुएशन जानेंगे रशिया यूक्रेन वॉर का, तो उस करंट सिचुएशन को देख के ऐसा लग रहा कि ये बस कुछ दिनों की ही बात है जहां पे यूक्रेन को ये ऑफिशियली मानना पड़ेगा कि यूक्रेन इस वॉर को हार गया है और इस पूरे वॉर के एंड तक व्लादिमीर पुतिन एक one of the strongest leader निकल के आएंगे। वहीं पे अगर बात किया जाए एक्सपर्ट्स ओपिनियन का, तो उनका भी ये मानना है कि यूक्रेन के पास सफिशिएंट टाइम था जहां पे वो डायरेक्टली कॉन्वर्सेशन कर सकते थे रशिया के साथ में, और साथ में जो यूक्रेन के जो कॉमन सिविलियंस है उनको भी लग रहा था कि अगर डायरेक्टली बात किया जाता तो इस वॉर को अवॉइड किया जा सकता था। उसके बाद बहुत सारे जो मिलिट्री ऑफिशियल्स हैं उनका ये मानना है कि ये वॉर अब अननेसेसरी बढ़ता हुआ जा रहा है, जहां पे डेफिनेटली जो डिफीट है वो यूक्रेन का ही होने वाला है, और अगर ये वॉर और भी लंबा खिंचता जाएगा तो जो ह्यूमन कैजुअलिटीज है सिर्फ वही बढ़ेगा, बाकी कहीं से कोई स्कोप नहीं दिख रहा है कि यूक्रेन इस वॉर को जीतेगा। अगर हम इस वीडियो को कंक्लूड करें तो हमें कुछ बातें तो बहुत डायरेक्टली समझ में आता है, वो ये है कि कभी भी हमें वॉर को एज एन ऑप्शन चूज नहीं करना है, और खास करके रशिया के पास जो वेपन्स थे ये इनके खुद के वेपन्स थे, उसके बावजूद कितनी बार ऐसा लगा कि शायद ये रशिया इस वॉर को हार जाए। वहीं पे अगर हम बात करें भारत के बारे में तो हमारा जो वेपन है वो आज भी बहुत ही डेंजरसली डिपेंडेंट है फॉरेन कंट्रीज के ऊपर। तो आप समझ सकते हैं कि अगर किसी भी तरीके से महज अगर एक सप्ताह का भी डिले होता है तो वो एक बहुत बड़ा डिफरेंस क्रिएट कर देता है वॉर में। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफी चाहूंगा। मैं चाहूंगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you. Take care. Goodbye.